Hey guys, Tech FC here. अगर कोई आज आपसे पूछे कि आपका बेस्ट फ्रेंड कौन है तो बेशक बिना सोचे समझे आप अपना बेस्ट फ्रेंड अपने smartphone को ही बताएंगे। एक अच्छे दोस्त की तरह आपको टाइम पर जगाता है, आपके सारे सोशल अकाउंट्स को मेंटेन करता है, यहाँ तक कि आप जहाँ भी जाते हैं वहाँ एक सच्चे साथी की तरह आपके साथ चलता है। सो दोस्तों, आज हम आपके बेस्ट फ्रेंड की ही बात करने वाले हैं और अगर आप सोचते हैं कि आप अपने फ़ोन को अच्छे से जानते हैं तो शायद आप गलती कर रहे हैं, क्योंकि आज मैं आपको ऐसी पांच टिप्स एंड ट्रिक्स दिखाने वाला हूं जिन्हें देखने के बाद या यूज़ करने के बाद आप भी सोच में पड़ जाएंगे कि इतने सालों से अपना फ़ोन यूज़ कर रहा था मैं और मेरे फ़ोन में इतने सारे hidden features थे और मुझे पता ही नहीं था। तो चलिए आज जान ही लेते हैं इन hidden features को। तो नंबर पाँच पर जिस ट्रिक को हमने रखा वो ये है कि आप लोगों को चौंका भी पाएंगे। इस ट्रिक का यूज़ करने के बाद आपको google पर सर्च करने के लिए टाइप करने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं पड़ेगी और आप अपने स्क्रीन पर जो भी लिखेंगे वह अपने आप सर्च बार में टाइप हो जाएगा। और दोस्तों, ये सब करने के लिए आपको किसी भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। इसके लिए बस आपको सबसे पहले अपना क्रोम ब्राउजर ओपन करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर गूगल डॉट कॉम टाइप कर देना है। पीसी जैसा इंटरफेस आपको दिखाई देगा। आप जैसे ही नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको एक सेटिंग का ऑप्शन दिखाई देगा। उस पर क्लिक करते ही आपको सर्च सेटिंग का ऑप्शन दिखाई देगा। अब आपको सर्च सेटिंग के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो अब जो आपको दिखेगा इंटरफेस, उसमें आपको कई सारे ऑप्शन दिखाई देंगे। आपको थोड़ा सा और स्क्रॉल करना है और आपको हैंडराइटिंग का एक ऑप्शन दिखाई देगा और उसे सिंपली इनेबल कर देना है और उसको सेव कर देना है। इसके बाद आप google पर जो भी सर्च करना चाहते हैं उसे जस्ट अपनी स्क्रीन पर लिखते जाइए, वह अपने आप टाइप होता जाएगा। और जब आप इसे अपने दोस्तों के सामने करेंगे तो वह पूछे बिना नहीं रह पाएगा कि भाई आखिर तू ये सब कर कैसे रहा है, ये कैसे लिखा रहा है। इसके लिए आप उन्हें हमारी इस वीडियो को रिकमेंड कर दीजिएगा। तो चलिए अब इस कूल ट्रिक के बाद थोड़े से म्यूजिक लवर्स को ध्यान में रखते हुए एक स्पेशल ट्रिक बताता हूँ। ये ट्रिक म्यूजिक लवर्स के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाली है, क्योंकि अगर आपको यूट्यूब पर गाने या स्टोरी सुनने का बहुत ज़्यादा शौक है तो आप इस ट्रिक का यूज़ कर सकते हैं। इसमें आप यूट्यूब के किसी भी वीडियो को बैकग्राउंड में म्यूजिक के तौर पर प्ले कर सकते हैं और इसमें आपको किसी भी तरह की थर्ड पार्टी एप्लीकेशन का यूज़ नहीं करना है। जी हाँ, सो बेसिकली इस ट्रिक को परफॉर्म करने के लिए आपको सबसे पहले अपना क्रोम ब्राउजर ओपन कर लेना है, फिर से उसके बाद आपको नीचे यूट्यूब का ऑप्शन दिखाई देगा, उस पर क्लिक कर लेना है और यूट्यूब ओपन करते ही किसी भी फेवरेट सॉन्ग को आप प्ले कर लीजिए या फिर आरजे नवेद की किसी भी कॉमेडी को आप, उसकी वीडियो को आप प्ले कर सकते हैं। उसके बाद आपको ऊपर दिख रहे तीन डॉट पर क्लिक कर देना है, डेस्कटॉप मोड को सिलेक्ट करना है। कई बार यहाँ पर चेक लगाने का ऑप्शन भी आता है, डेस्कटॉप मोड पर आप चेक मार्क लगा दीजिए। उसके बाद चल रही उस वीडियो को फुल स्क्रीन ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और अपने होम बटन को प्रेस कर देना है।
उसके बाद जब आप अपना नोटिफिकेशन पैनल खोलेंगे तो आपको वही वीडियो का ऑडियो फॉर्मेट दिखाई देगा, जिसे आपको सिर्फ प्ले कर लेना है और आपके फ़ोन में वो गाना या वो कॉमेडी बजना स्टार्ट हो जाएगी, वो भी बैकग्राउंड में। नंबर थ्री की ये ट्रिक बड़ी इंप्रेसिव है। इस ट्रिक के द्वारा आप अपने smartphone को रिमोटली कंट्रोल कर सकते हैं। भगवान ना करें कि ऐसा हो, लेकिन फिर भी मान लीजिए कि आपका फ़ोन आपसे गुम हो जाता है, तो इससे आप अपने फ़ोन को ब्लॉक कर सकते हैं और उस फ़ोन का सारा डेटा इरेज कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको सबसे पहले ओपन करना है, फ़ोन की सेटिंग में जाना है और वहाँ पर सिक्योरिटी पर क्लिक कर देना है, जिसके बाद डिवाइस एडमिनिस्ट्रेटर या डिवाइस मैनेजर ऑप्शन आपको दिखाई देगा, उस पर आप क्लिक कर दीजिए। आपको फाइंड माई डिवाइस का ऑप्शन भी दिखाई देगा, जिसे आपको क्या कर देना है, इनेबल। इसके बाद दोस्तों आप अपने फ़ोन को फाइंड माई डिवाइस की वेबसाइट से आसानी से कंट्रोल कर सकते हैं। अब बढ़ते हैं नंबर टू की तरफ। नंबर टू, अगर आप एक स्टूडेंट हैं या फिर आपको मोबाइल पर बड़े-बड़े आर्टिकल्स पढ़ना है और आप अपने आप को अपग्रेड करते रहने की आदत को बनाए रखना चाहते हैं, तो आपको कई सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक को सेव करके रखना पड़ेगा। इसके लिए आप लोग स्क्रीनशॉट का यूज करते हैं, पर जब आप उन्हें जूम करते हैं तो उनकी क्वालिटी पूरी तरह से खत्म हो जाती है। ऐसी सिचुएशन में आप इस ट्रिक का यूज कर सकते हैं। सबसे पहले आप अपने ब्राउजर को खोल लीजिए और उसके बाद उस पेज को खोल लीजिए जिसे आप सेव करके रखना चाहते हैं। इसके बाद अपर राइट हैंड साइड पर आपको तीन डॉट दिखाई देंगे, उन पर आपको सिंपली टैप करना है और इसके बाद आपको शेयर पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको कई सारे ऑप्शन दिखाई देंगे, उन सभी में से आपको प्रिंट वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। अब आप देखेंगे कि आपका वेब पेज पीडीएफ फाइल में कन्वर्ट हो चुका है और उस पीडीएफ फाइल को सिंपली रीनेम करके आपको अपने मोबाइल में सेव कर लेना है। चलिए अब रुक करते हैं आज की हमारी नंबर वन ट्रिक का। ये ट्रिक स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल है, क्योंकि इसे आप अपनी किसी भी कॉपी में लिखे गए नोट्स को टेक्स्ट के फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए यूज़ करेंगे, और वह भी बिना किसी एप्लीकेशन की हेल्प से। इसके लिए बस आपको सबसे पहले अपने फ़ोन में google की फोटोज़ नाम की एप्लीकेशन होगी, उसे ओपन करना है। उसके बाद उस एप्लीकेशन में अपने फ़ोन से खींचे गए नोट्स की फ़ोटो को ओपन कर लेना। फिर नीचे दिए गए चार ऑप्शन से आप उसको एडिट पर क्लिक करिए और क्लिक करते उन फोटोज़ में दिख रहे सारे वर्ड्स को ये डिटेक्ट कर लेगा और उसके बाद उन सभी को कॉपी करके कहीं भी आप पेस्ट करके रख सकते हैं। सो इस तरह से आप किसी भी इमेज के टेक्स्ट को ओरिजिनल टेक्स्ट फॉर्म में कन्वर्ट करके कहीं भी पेस्ट करके रख सकते हैं। सो गाइस, आज की टिप्स एंड ट्रिक्स वाली वीडियो में इतना ही। आप मुझे दीजिए इजाजत। वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। पसंद आ गई है तो इसे लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा और Instagram पर फॉलो करना स्टार्ट कर दीजिएगा। मिलता हूं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।